नमस्कार, देश दुनिया की खबरों के इस नए एपिसोड पर आप सभी का स्वागत है। आज भारत से जुड़ी हुई कई इंपॉर्टेंट अंतर्राष्ट्रीय खबरें सामने निकल के आ रही हैं, जो जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। तो आज के इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। जांच की पहली इंपॉर्टेंट अपडेट भारत, पाकिस्तान और यूनाइटेड नेशन से सामने निकल के आ रही है। अब एक बार फिर से मांग उठ चुकी है यूनाइटेड नेशन में सुधार करने के लिए, लेकिन पाकिस्तान नहीं चाहता कि भारत को यहाँ पर स्थायी सदस्यता मिले और पाकिस्तान ने इटली, चीन के साथ मिलकर के भारत को यहाँ से बाहर निकालने की तैयारी शुरू कर दी है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट यूएई और फ्रांस से सामने निकल के आ रही है, जहां पर यूएई की तरफ से करीब 80 नए राफेल जो फ्रांस से खरीदे जाने थे, अब इस डील को कैंसिल किया जा चुका है। तीसरी इंपॉर्टेंट अपडेट अमेरिका से सामने निकल के आ रही है, जहां पर अमेरिका ने अपना सबसे ज्यादा खतरनाक हथियार हिंद महासागर में उतार दिया है। चौथी इंपॉर्टेंट अपडेट बांग्लादेश से सामने निकल के आ रही है, जहां पर बांग्लादेश में माइनॉरिटीज को जिस तरीके से टारगेट किया जा रहा है, इसको लेकर के अमेरिका का रिएक्शन सामने आया है। आइए आज के इस वीडियो में सभी इंपॉर्टेंट अपडेट डिटेल्स में आपको बताते हैं। यदि आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो आज के इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सबसे पहले भारत, पाकिस्तान और यूनाइटेड नेशन से आ रही अपडेट की बात की जाए तो एक बार फिर से डिमांड उठी है कि यूनाइटेड नेशन में सुधार किया जाए। कुछ सालों पहले जो बनाई गई ऑर्गेनाइजेशन है, जहां पर कुछ ही देश परमानेंट मेंबर हैं, अब इनकी संख्या बढ़ाई जानी चाहिए, क्योंकि आज के समय में कई ग्रोइंग इकोनॉमी है और कई टॉप इकोनॉमीज हैं, जैसे कि इंडिया टॉप फाइव के अंदर आता है, तो भारत को यहां पर परमानेंट सीट जरूर मिलनी चाहिए। लेकिन इसके बावजूद भी जो पुराने परमानेंट मेंबर्स हैं, ये नए देशों को एंट्री देने से हमेशा से कतराते रहे हैं। लेकिन इस बार भारत ने एक नई चाल चली है। देखिए, डिटेल्स की बात की जाए तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, जिसे हम UNSC के नाम से जानते हैं, इसके पांच परमानेंट मेंबर हैं। पहला अमेरिका, फ्रांस, चाइना, रशिया और यूके। इसके अलावा करीब 10 नॉन परमानेंट मेंबर तैयार किए जाते हैं, जो कि दो-दो सालों के लिए यहाँ पर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में रहते हैं। लेकिन अब से कुछ महीनों बाद यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की कुछ मीटिंग शुरू होनी है, जिसमें ये डिसाइड किया जाएगा कि अब कौन से नए मेंबर्स आने हैं और कौन से पुराने मेंबर्स हटाए जाएंगे। लेकिन ये मीटिंग शुरू हो उससे पहले ही पाकिस्तान ने इटली, चाइना के साथ मिलकर के यहाँ पर प्रस्ताव रख दिया है कि भारत जैसे देशों को एटलीस्ट परमानेंट मेंबर यहाँ पर नहीं बनाना चाहिए। लेकिन ये चीज़ डायरेक्टली नहीं कही गई है, बल्कि इनडायरेक्टली ये कहा गया है कि जो पांच परमानेंट मेंबर्स हैं इन्हें इतना ही रहना चाहिए, इसमें किसी भी देश को नहीं हटाया जाए, ना ही इसमें से किसी भी देश को किसी और देश का समर्थन करना चाहिए कि वो पांच की जगह छः हो जाएं और यहाँ पर जो पांच मेंबर्स हैं वो पांच के पांच रहने चाहिए। अब पाकिस्तान इतनी बड़ी अर्थव्यवस्था नहीं है, इतना ज़्यादा कर्ज में डूबा है कि वो खुद की सिफारिश कर सके कि हमें यहाँ पर परमानेंट सीट दी जाए, लेकिन जो खुद यहाँ पर नहीं जा सकता वो दूसरों को भी यहाँ पर आने के लिए रोकने की कोशिश करता रहता है। और हैरानी की बात यह है कि यहाँ पर इटली जैसा देश पाकिस्तान का साथ दे रहा है। लेकिन इसी बीच भारत का मास्टर स्ट्रोक सामने निकल के आया है। असल में अब तक जितनी भी यूएन की मीटिंग होती थी, यहाँ पर वर्बली सभी चीजों को सामने रखा जाता था कि भारत जैसे देशों को परमानेंट सीट मिले और जो नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं इनका टेन्योर और ज़्यादा बढ़ाना चाहिए। लेकिन बात यहाँ पर बन नहीं पा रही थी। लीडर्स आपस में बात करते थे और कुछ समय बाद ये मामला शांत हो जा रहा था। लेकिन अब भारत का मास्टर स्ट्रोक ये है कि अब यूएन के अंदर जितने भी टॉपिक्स डिस्कस किए जाएंगे, खासकर सीट शेयरिंग को लेकर के, यहाँ पर सब कुछ रिटर्न फॉर्मेट में रखा जाएगा। और भारत के इस स्टेटमेंट के सामने आते ही पूरी दुनिया में खलबली मच गई और भारत के इस काम की काफ़ी ज़्यादा प्रशंसा की जाने लगी। आप जानते होंगे कि जापान, ब्राज़ील जैसे देश ऑलरेडी इस लाइन में है कि इन्हें परमानेंट सीट दी जाए, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा ग्रोइंग इकोनॉमी है और हर साल इनकी अर्थव्यवस्था बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। भारत भी सात सात परसेंट की ग्रोथ रेट पे है, जिसपे ना तो आज चाइना है ना तो अमेरिका जैसे देश। इसके बावजूद भी अगर हमारे देश को परमानेंट सीट ना मिले तो इससे जानकर के दुख होता है। फिलहाल मीटिंग शुरू होने से पहले जिस तरीके से पाकिस्तान ने अपनी चाल चली है, भारत ने भी मास्टर स्ट्रोक चल के सबको हैरान कर दिया है। भारत के डिसीजन पर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो फ्रांस और यूएई से सामने निकल के आ रही है, जहां पर रिसेंटली टेलीग्राम के सीईओ जिनका नाम है पावेल ड्यूरोव, इनको फ्रांस के अंदर गिरफ्तार किया गया है। इनके ऊपर आरोप लगाए गए हैं कि टेलीग्राम के माध्यम से तमाम चीजें गलत तरीके से प्रमोट की जा रही हैं और इसके ऊपर बहुत सारे गलत धंधे भी हो रहे हैं और इन्हीं सभी एलिगेशंस के बेसिस पर इन्हें अरेस्ट किया गया है। लेकिन ये एक ऐसा व्यक्ति है जिनके पास सिर्फ फ्रांस नहीं बल्कि कई देशों की नागरिकता है और उसमें यूएई, जिसे हम संयुक्त अरब अमीरात के नाम से जानते हैं, इनकी भी सदस्यता है। और इनके अरेस्ट होते ही यूएई खुलकर के सामने आ गया और इसने कहा कि इन्हें तुरंत रिहा किया जाए, हम इन्हें अपने देश में बुला रहे हैं। और ये सारी चीजें होने के बावजूद भी फ्रांस की तरफ से इन्हें छोड़ा नहीं गया। इसके बाद पूरे देश के अंदर प्रोटेस्ट शुरू हुए। एलॉन मस्क जैसे लोगों ने यहाँ पर ट्वीट करने शुरू कर दिए और अब यूएई ने फ्रांस के साथ हुई 80 राफेल लड़ाकू विमानों की डील को कैंसिल कर दिया है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि ये डील करीब 20 अरब डॉलर की थी और अब इस पूरी डील को रद्द किया गया है। सिर्फ इस एक व्यक्ति की वजह से भविष्य में फ्रांस और यूएई के रिश्ते पहले से और ज्यादा खराब हो सकते हैं। और ज्यादा डिटेल्स की बात की जाए तो इन राफेल डील के लिए 2021 में यूएई ने फ्रांस की दसॉल्ट एविएशन, जो कि राफेल बनाने वाली कंपनी है, इसके साथ 80 राफेल लड़ाकू विमानों को खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था। लेकिन अब इस सौदे को रद्द किया जा चुका है। लेकिन यहाँ पर अगर भारत के एंगल की बात की जाए तो यदि आज हमारे पास फाइटर जेट का प्रोडक्शन होता और जिस क्वालिटी का राफेल है अगर उस क्वालिटी के हम बना रहे होते तो ये डील तुरंत भारत के हाथ में आ जाती, क्योंकि आज भारत और यूएई के बीच रिलेशन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। हम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के साथ बहुत सारी चीज़ें इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करते हैं। ऐसे में डिफेंस को भी अगर इसमें शामिल किया जाएगा तो दोनों देशों को फायदे होते। लेकिन आज नहीं कल भारत इस काम में सक्षम हो जाएगा और डेफिनेटली हम दुनिया भर को और ज़्यादा हथियार एक्सपोर्ट कर पाएंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो इसराइल को बचाने के लिए अब अमेरिका ने अपना एक खतरनाक परमाणु स्टेल्थ बॉम्बर हिंद महासागर में तैनात कर दिया है और एक ऐसे सीक्रेट आइलैंड पर इसे तैनात किया गया है जिसके बारे में अब जाकर के लोगों को बहुत ज्यादा डिटेल्स मिलने लगी है। डिटेल्स की बात की जाए तो अमेरिका ने अपने B two nuclear stealth bomber को हिंद महासागर में तैयार किए गए सीक्रेट मिलिट्री बेस जिसका नाम है डिएगो गार्सिया आइलैंड पर तैनात कर दिया है। ये कदम इसीलिए उठाया गया है कि अगर इसराइल आइलैंड की लोकेशन की बात की जाए तो मालदीव से अगर आप साउथ की तरफ जाएंगे तो आपको ये आइलैंड देखने को मिलेगा, जहां पर अमेरिका ने काफी एडवांस मिलिट्री बेस बना करके तैयार किया और यहाँ पर इस तरीके के परमाणु बॉम्बर को तैनात करना सिर्फ एक ही उद्देश्य कि इसराइल की किस तरीके से रक्षा की जाए और अगर ईरान किसी भी तरीके का हमला करता है तो इसराइल को बचाना इनकी प्रायोरिटी बन चुकी है। अभी तक अमेरिका ने अपनी नौसेना के 30 से भी ज़्यादा एडवांस युद्धपोत मिडिल ईस्ट के अंदर तैनात कर रखे हैं, लेकिन इस तरीके के हथियार को लाना, इससे पता चलता है कि भविष्य में कुछ नया और बहुत गड़बड़ होने वाला है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि ये आइलैंड इसराइल से करीब 5842 किलोमीटर दूर है और ईरान से सिर्फ 4842 किलोमीटर दूर है। लेकिन इतना खतरनाक हथियार है कि ये दूरी इसके लिए कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ 3 से 4 घंटों में ये दूरी पूरी कर सकता है। इसकी बम बरसाने की रेंज करीब 11,000 किलोमीटर है और ये ईरान में जाकर के बम या फिर मिसाइल गिरा करके कुछ ही घंटों में वापस भी आ सकता है। इस तरीके के आधुनिक हथियारों को दो पायलट उड़ाते हैं, जिसमें से एक इसके पूरे कंट्रोल को मैनेज करता है, दूसरा लगातार जो बम गिराए जाते हैं उनको मैनेज करने का काम करता है। ये करीब 69 फीट लंबा और करीब 71,700 किलोग्राम वजन वाला एक बम वर्षक है, जिसे दुनिया का सबसे एडवांस बॉम्बर बताया जाता है। अब जब इतनी डिटेल्स आपको बताई ही दी तो इसकी रफ्तार और ऊंचाई की बात की जाए, इसकी मैक्सिमम रफ्तार करीब 1010 किलोमीटर प्रति घंटे की है और ये 50,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ान भर सकता है। आमतौर पर ये 900 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से क्रूज करता है और जब इसे मैक्सिमम रेंज मिल जाती है तो ये 1000 किलोमीटर प्रति घंटे के आंकड़े को पार कर लेता है। इसमें 80 छोटे बम और 16 परमाणु बम रखने की क्षमता है, जो किसी भी देश को बर्बाद करने के लिए काफ़ी है। और आज अमेरिका के पास अनगिनत ऐसे ही हथियार मौजूद हैं जिनमें B sixty one, B eighty three जैसे परमाणु बम इंटीग्रेट किए गए हैं। बाकी अमेरिका की इस तैयारी पर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ जो हो रहा है हम सबके सामने है। रिसेंटली पीएम मोदी की जो बाइडन के साथ फोन कॉल पर बात की जाती है, लेकिन जब बांग्लादेश का मुद्दा आता है तो सारी चीज़ें डिस्कस होती हैं, लेकिन जब बात अल्पसंख्यकों की आती है तो अमेरिका यहाँ पर कुछ खास नहीं बोलता। और रिसेंटली पीएम मोदी के साथ जो बातचीत की गई है उसमें सिर्फ यही कहा गया है कि जो भी हो रहा है ये नहीं होना चाहिए, इसे कंट्रोल करने के लिए भारत की तरफ से जो भी प्रयास हैं हम उनका खुलकर के समर्थन करते हैं। सही मायने में तो अमेरिका को ये कहना चाहिए था कि हम इन सभी चीज़ों को रोकने के लिए बड़ा प्रयास करने जा रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, जिससे पता चलता है कि इस घटनाक्रम में अमेरिका भी कहीं ना कहीं इन्वॉल्व था। बाकी क्या कुछ कहना आपका इन सभी खबरों पर हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। यदि आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो आज के इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।